Hello guys, welcome my YouTube channel. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। ऐसे अच्छे रहना, स्वस्थ रहना, मस्त रहना। आइए आज नया केक का डिज़ाइन देखते हैं। वीडियो एंड तक देखना। आज का केक डिज़ाइन इतना सुंदर अच्छा होने वाला है और मैंने सिर्फ आधा घंटे में इस ऑर्डर को कंप्लीट किया है। जलस दरअसल हम लोग दोनों घूमने जाते हैं इवनिंग के टाइम हमेशा, तो आज भी गए हुए थे। तभी हम लोग ना भाजी स्टोर रहे थे, बुहार भाजी। तभी मेरे को कॉल आता है कि हेलो कहाँ हो करके। मैं बोली घूमने आई हूँ ऐसी करके। फिर बोलती है कि जल्दी आ जाओ। मैं बार बार घर ही इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि ना ये वाला केक मैं कितना जल्दी कंप्लीट कर दी वो देखना आप सब। और ये इस केक को बना ही रही थी, इतना बार कॉल आ गया था, तीन बार से कॉल आ गया था और केक हमारा स्पॉन्ज ही तैयार नहीं हुआ था। आई तुरंत लाइट ऑफ हो गई, उसको देखते रहती तो स्पॉन्ज तैयार नहीं होता। मैं क्या कि कढ़ाई पे आज स्पॉन्ज बैक की, उसके बाद आधा स्पॉन्ज हमारा कढ़ाई पे बैक हो गया था, उसके बाद लाइट आ जाती है। और ये देखो मैं साथ में खाना भी बना रही होती हूँ, हाँ। और इधर मेरे हस्बैंड भी मेरे हेल्प करते रहते हैं, वो देखिए क्या कर रहे हैं। <laughs> तो उससे ना एक केक का खड्डा जो है टूट गया था, उसको वो टेप से चिपका रहे थे, खींचते वक्त ना उससे टूट गया था। और देखो अभी वक्त हो गया है सात पंद्रह। अब स्पॉन्ज तो मेरा तैयार हो गया है। साढ़े छः को मैं आ गई थी, लाइट ऑफ थी जैसे कि मैं आप सबको बताई। और मैं कढ़ाई से बैक की हूँ, आधा अवन से बैक की हूँ, आधा कढ़ाई से बैक हो गया था, तभी लाइट हमारी आ गई थी। फिर मैं अवन में जल्दी से डाल दी। पच्चीस तीस मिनट में हमारा केक बैक होकर निकल गया। अब मैं क्या करती, गरम गरम में काम करना तो बहुत मुश्किल होता है। मैं एक पॉट ली, उसके नीचे ठंडा पानी रखी, उसके ऊपर हमारा ये पॉट को रख दी, फिर बहुत जल्दी से ठंडा हो गया। इस तरह से मैं इसको स्पॉन्ज को निकाल ली, उसके बाद लेयर कट कर ली, आइसिंग कर रही हूँ। तो बहुत हड़बड़ी मची हुई थी गाइस, मैं बता नहीं सकती। और मेरे माइंड पे ऐसा कोई डिज़ाइन भी नहीं आ रहा था, मैं क्या मैं क्या बनाऊँ, कौन सा बनाऊँ। और वो कॉल से बोल दी थी कि ये ना एक लड़के का बर्थडे है, मतलब बीस इक्कीस साल का है, तो उस हिसाब से अच्छे से बनाना। अब जैसे ही लड़के का बर्थडे बोल देते हैं ना, समझ ही नहीं आता कैसे बनाऊँ, क्या बनाऊँ, कुछ भी समझ नहीं आता। बच्चों का होता तो कार्टून वाला बना देती, लड़कियों का होता तो फ्लावर्स वाला बना देती। अब ये लड़का का बर्थडे मैं कैसे बनाऊँ। और वो बोली थी कि सिंपल सा स्वीट सा बनाना जो देखने में अच्छा लगे। अब इतनी कम समय में मैं कैसे बनाऊँ, उनको केक कट करना है। साढ़े सात को वो केक मांगी थी, लेकिन मेरे से साढ़े सात को हो नहीं पाया। पंद्रह मिनट में मैंने तो आइसिंग ख़त्म कर ली थी साढ़े सात को, लेकिन आधा घंटा इसे रखना भी तो पड़ता है ना फ्रिज फ्रिज पे। तो मैं ना आठ बजे इसको केक को डिलीवर कर दी थी। इस टाइम ना उस साढ़े सात से लेकर आठ बजे तक तीन बार से उनका कॉल आ गया था कि बच्चे लोग देख रहे हैं केक कट करने के लिए। ऐसे करके मैं बोली इसको ना कम से कम पंद्रह बीस मिनट फ्रिज में रखने बोल देना, उसके बाद ही केक कट करने बोलना, ऐसे करके। ये देखो मेरे हस्बैंड इधर काम करते रहते हैं।
और ना यही रहते हैं तभी मेरा हेल्प हो जाता है केक इतनी जल्दी से मैं फटाक से एक घंटे में कंप्लीट करके दे देती हूँ। वैसे एक घंटा भी तो मुझे नहीं लगा, एक घंटे से पहले ही मैंने इसे तैयार कर दी थी। बहुत जल्दी जल्दी आइसिंग की, मैंने इसे फ्रीज़ पे भी नहीं रखा, तुरंत आई व्हिपिंग क्रीम मेरे हस्बैंड व्हिप किए। मैं गैस पे एक एक साइड चावल चढ़ाई थी, दाल चढ़ाई थी और एक साइड भाजी तीनों भी बना रही थी और इधर केक भी आइसिंग कर रही थी। मतलब ऐसा था कि बार बार मैं अपने हस्बैंड को बोलती थी, देखो सब्जी ना जल जाए, देखो दाल तो हो गया ना, देखो चावल तो हो गया ना। तो आज मैं खाना भी बहुत जल्दी जल्दी फटाक से बना ली और इधर केक भी डेकोरेट कर रही हूँ। मतलब ये शाम का टाइम है, साढ़े छः को मैं खाना बनाना स्टार्ट कर देती हूँ और साढ़े छः को ही हमारा केक का ऑर्डर आ गया था। तो मैं दोनों काम एक साथ करते करते गई। मेरे को डर लग रहा था आज केक बिगड़ ना जाए, पता नहीं कौन सा डिज़ाइन बनाऊँ, उनको डिज़ाइन बहुत सिंपल सा भी चाहिए था, मुझे समझ नहीं आ रहा था। अब पता नहीं उनको ये केक का डिज़ाइन अच्छा लगा नहीं लगा, <laughs> मुझे कोई आइडिया नहीं है, उन्होंने मुझे बताया भी नहीं और ऐसा कोई कांटेक्ट भी नहीं है, वो स्टेटस भी नहीं रखे, तो मेरे को पता भी नहीं चला कि उनको अच्छा लगा कि नहीं। लेकिन जो मेरे मन में दिमाग में आया उस टाइम मैं वो डेकोरेट कर दी, वैसा बना दी। तो ये देखिए एक साइड को मैं ना वाइट क्रीम रखी और एक साइड में क्या कि ब्लू कलर का रख दी। इससे हमारा केक का लुकिंग थोड़ा सा अच्छा लग रहा था, हाईलाइट कर रही थी और कम सा टाइम रहता है और केक को ना फिनिशिंग करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो मैं केक पे फिनिशिंग पे उतना ध्यान तो नहीं दी, फिर भी अच्छा खासा हमारा केक बन गया था, ऐसा नहीं कि अच्छा नहीं था। लास्ट डेकोरेशन इनका देखना बहुत खूबसूरत था गाइस, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मैं पाइपिंग बैग पे ना एक साइड डाल देती हूँ ब्लू कलर और हमारा रोज़ नोज़ल से मैं इस तरह से डिज़ाइन बना देती हूँ। अब जल्दी जल्दी में मुझे पंद्रह मिनट में ही ये केक देना है तो और क्या ही डिज़ाइन सोचूँ, समझ में ही नहीं रहा आ रहा था। और मैं अपने कस्टमर से यही बोलना चाहूँगी, प्लीज़ आप लोग केक ऑर्डर मुझे एक दिन पहले बता दिया करें ताकि मैं अच्छे से प्रिपेयर कर लूँ कि कौन सा डिज़ाइन बनाऊँ, कैसा डिज़ाइन बनाऊँ और अच्छे से दे पाऊँ, है ना। तुरंत एक घंटे में नहीं हो पाता, दिमाग में ऐसा कोई आता नहीं है। फिर भी मैं ये नहीं है कि मैं अपना अपना डिज़ाइन दोहराई हूँ, मैं हमेशा हर दिन एक नया डिज़ाइन बनाती हूँ। अभी तक मैं कोई केक रिपीट नहीं की हूँ, जैसा आपने देखा है नया नया डिज़ाइन ही रहता है। मेरे इंस्टाग्राम भी देखा करें, मेरे इंस्टाग्राम में मैंने फ़ोटोज़ डालती हूँ, यूट्यूब पे भी डालती हूँ। थोड़ा सा मुझे सपोर्ट करिए गाइस, शेयर कर दीजिए हमारा वीडियो, लाइक करके जाया करें, बहुत अच्छा लगेगा। मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करती हूँ, इतनी नई नई डिज़ाइन लेकर आती हूँ, तो थोड़ा सा प्यार आप अपने सरिता की तरफ भी दिखाइए ना। तो गोल्डन कलर से इस तरह से मैं लाइनिंग दे रही हूँ, बहुत सुंदर लग रहा था गोल्डन कलर के लाइनिंग देने से। और ये बहुत सस्ती होती है, पता है, पंद्रह बीस रुपए में आराम से हमारा ये आ जाता है और बहुत अच्छा लगता है सभी केक में। आजकल मैं ये जब से लेकर आई हूँ ना, तो पहले तो पहले मेरे पास ये नहीं था, लेकिन अभी जस्ट लेकर आई हूँ ना। मैं जब से गोल्डन कलर लाई हूँ, केक में बहुत सुंदर हाईलाइटिंग देती है, बहुत सुंदर लगता है। अगर आप भी ये use करके देखना अपने केक में बहुत अच्छा लगेगा। मैं तो अभी इन दिनों यही इंजॉय कर रही हूँ और ये केक में डालती हूँ, बहुत सुंदर लगता है। और इस तरह से सिंपल सी मैंने डिज़ाइन बनाई है। मुझे एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने कमेंट किए थे कि दीदी मैं भी केक बनाती हूँ लेकिन मेरे पास ऑर्डर्स नहीं आते, तो मैं इनको बताना चाहती हूँ, हिम्मत मत हारिए, आप ऐसी केक बनाते रहिए, स्टेटस रखते रहिए, आसपास के लोगों को अपने केक का टेस्ट करवाइए, फ्री में ही टेस्ट करवाइए ताकि वो आपके केक को चखे और उनको टेस्ट अच्छा लगे। बेकरी से हटकर टेस्ट दो आप उसे ताकि उसको अच्छा लगे, तभी आपको ऑर्डर आएंगे। आपका केक ना बेकरी से अच्छा रहना चाहिए, टेस्टी रहना चाहिए, दिखने में बहुत अच्छा रहना चाहिए, तो ही आपको ऑर्डर्स आएंगे। तो ये छोटा सा टिप था आपके लिए कि आप ना हिम्मत मत हारिए, आपके पास भी ऑर्डर्स आएंगे। बस आस पड़ोस के लोगों को ना आप थोड़ा सा फ्री पे खिलाइए, बनाइए, कहीं जाते हो तो वहाँ अपने हाथ का केक बना कर ले जाइए, वहाँ लोगों को खिलाइए ताकि वो टेस्ट करे और उनको टेस्ट बहुत अच्छा आए और आपको फिर ऑर्डर्स मिले। तो इसी तरह से आपको ऑर्डर्स मिलते रहेंगे गाइस। तो thank you कि आपने मुझे कमेंट किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। केक कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।